या तो परिशान होंगे दूसरे स्टेट्स में आएंगे, अभी जनता को ये नहीं पता है कि ये बिल क्या है, आज डटोसरा जी ने बोला है कि इस बिल को मैं समझ नहीं पाया हूं पूरी तरह से, तो जब वो कॉंग्रेस के मंत्री होकर जब वो इस बिल को नहीं समझ पाये, तो हमारी भूली भाली जनता, इस टफ और इतनी लैंग्वेज इस तरह की जिसमें टफ रहती है, उसको जनता नहीं समझ पा रही है, हम लोग चूंकि डॉक्टर्स हैं, प्रभुद्ध वर्ग हैं, चूंकि हम लोगों पर ये बिल लागू हुआ है, इसलिए हम लोग इस ब पिरोध कर रहे हैं, और यदि जनता तक ये मैसेज सही तरीके से नहीं पहुचाया जाता है, तो जनता तब परेशान होगी, जब चुडिया खेच चुप जाएगी, हम लोग अपने सेंटर्स को बेच कर, हम लोग चले जाएंगे दूसरे स्टेट्स में, कॉर्पोरेट में काम करेंगे, फिर जनता जाने, गवर्मेंट का सिस्टम जाने, गवर्मेंट का सरकार का हेल्थ केर सिस्टम जाने, सब उनको समर्पित से तो, लेना तो पड़ेगा ये बिल उनको वापस तो लेना पड़ेगा और नहीं लेंगे तो बहुत राजस्थान के साथ बहुत ही अमानवियत का काम करेंगे वो क्योंकि जनता बहुत तरस्थ होने वाली है आप इस बात को अच्छी तरह मानते हैं कि डौक्टर कभी भी भूके नहीं नहीं मरेंगे आप इस बात को समझे लेकिन जनता जिसकी हेल्थ के लिए हम यहां सपोर्ट करते हैं हम अपना जीवन लगाते हैं इतने साल पढ़ाई कर करते हैं जहां हम किसी के लिए कुछ कड़ सकें तो अगर हम लोग यहां पे नहीं होंगे चले जाएंगे तो जनता भुखतेगी और सरकार को उसका परिणाम खुद भुगतना पड़ेगा यह जो मरीज अभी परिशान हो रहे हैं जिम्मेदार तो पूरी तरह सरकार है क्योंकि परिशान तो हम भी हो रहे हैं लेकिन हमें बहुत दुख है कि मरीज परिशान हो रहे हैं लेकिन अभी जो मरीज परिशान हो रहे हैं यह सब टेंपरेरी है अगर यह बिल आ गया तो इतन इतनी अराजकता फैलेगी, डॉक्टर्स पहले परिशान दिखेंगे आपको, लेकिन उसके बाद में आप लोगों को समझ में आएगा कि जनता परिशान हो रही है, और कहीं के भी नहीं रहेंगे, सारा हेल्थ केर सिस्टम खराब हो जाएगा, प्राइवेट हॉस्पिटल्स जो आज सुविधा देने को तयार हैं, वो सब खतम हो जाएगे.